दोस्तों, क्या आपने कभी Blood Donation किया है? और आपको बता दूं कि अगर आपने नहीं किया है तो जरूर कीजिए, क्योंकि इससे दूसरों की जान बच सकती है और आपको भी इसका फायदा मिलेगा।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आपको बता दूं कि रक्तदान को महादान भी कहा जाता है। इससे किसी का जीवन भी बचाया जा सकता है। किसी भी मेडिकल इमरजेंसी के हालात में ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ सकती है। और आपको बता दूं कि हमारे देश में हर साल करीबन एक करोड़ यूनिट ब्लड की जरूरत होती है। लेकिन दोस्तों, आपको बता दूं कि इतना ब्लड इकट्ठा करना आसान नहीं होता। इसके लिए बड़े हॉस्पिटल्स और कई ऑर्गेनाइजेशन मिलकर काम करती हैं। आज भी दोस्तों रक्तदान से लेके बहुत सारे कंफ्यूजन्स लोगों के बीच में हैं। उनको ये लगता है कि रक्तदान करने से आदमी कमजोर हो जाता है। लेकिन दोस्तों, आपको एक साइंटिफिक ट्रुथ बता दूं कि रक्तदान करने से किसी भी प्रकार की कमजोरी नहीं होती। तो चलिए दोस्तों, आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं बताता हूं। रक्तदान करने से पहले दोस्तों ब्लड टेस्ट करके उसके अंदर हीमोग्लोबिन की मात्रा जरूर जानना चाहिए। अगर किसी इंसान के शरीर में हीमोग्लोबिन 12% से कम है तो उसे रक्तदान नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई भी व्यक्ति किसी अलग तरीके के संक्रामक बीमारी का शिकार है तो भी दोस्तों रक्तदान नहीं करना चाहिए। आजकल दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि डायबिटीज़, हाई ब्लड प्रेशर के शिकार रहे हैं और कई बार दोस्तों उन्हें पता भी नहीं चलता। ऐसे लोग दोस्तों रक्तदान ना करें। कोई भी स्वस्थ महिला रक्तदान कर सकती है, लेकिन गर्भवती महिला रक्तदान नहीं करें। इसके अलावा दोस्तों अगर किसी महिला का गर्भपात हुआ है तो उन्हें भी कम से कम 6 महीने तक इंतजार करना पड़ेगा रक्तदान करने के लिए। चौथी चीज़ है, रक्तदान करने से पहले स्मोकिंग या फिर ड्रिंकिंग नहीं करना चाहिए। आपको बता दूं कि रक्तदान के पहले और बाद में 3 से 4 घंटे तक स्मोकिंग नहीं करना चाहिए और हो सके तो जिस दिन रक्तदान करना हो उसके एक दिन पहले से ही स्मोकिंग ना करें और ना ही ड्रिंकिंग करें। किसी भी तरह के नशे की स्थिति में रक्तदान नहीं करना चाहिए। रक्तदान करने के बाद अच्छी डाइट लेना चाहिए। रक्तदान करने के बाद दोस्तों जूस, चिप्स और दूसरी चीज़ें खाने के लिए दी जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों हर 4 घंटे पर अच्छा खाना खाएं। बहुत सारे लोगों का कहना है कि रक्तदान कितने बार करना चाहिए। आपको बता दूं कि कोई भी स्वस्थ व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। पुरुष 3 महीने में एक बार रक्तदान कर सकता है और वही महिला 4 महीने में एक बार। रक्तदान करने से दोस्तों हीमोग्लोबिन में कोई भी कमी नहीं आती। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट ऐसी बातें थी जो कि रक्तदान करने के समय या फिर रक्तदान करने के बाद आपको जरूर जाननी चाहिए। आप किसी की जान बचा सकते हैं, इसलिए दोस्तों रक्तदान करते रहना चाहिए। तो दोस्तों जैसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, और अगर ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.